नमस्कार सभी को, आज हम प्रकाश के अपवर्तन के बारे में पढ़ेंगे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। प्रकाश का अपवर्तन। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने मार्ग से या मूल पथ से विचलित हो जाती है। इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। कारण, भिन्न भिन्न माध्यमों में प्रकाश का वेग जो होता है वो भिन्न भिन्न होता है। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उसके वेग या चाल में परिवर्तन होता है, जिसकी वजह से प्रकाश का अपवर्तन होता है। यह हमारे सम्मुख प्रकाश की एक किरण का अपवर्तन का आरेख चित्र है, जिसे हम समझते हैं। इसमें प्रकाश की किरण वायु से कांच में और फिर कांच से वायु में प्रवेश कर रही है। ये प्रकाश की किरण यहाँ पे वायु माध्यम से कांच माध्यम में प्रवेश कर रही है। इसका मूल पथ ये है, यानी कि इसको इस दिशा में जाना चाहिए था, लेकिन वायु से कांच में आने से इसके माध्यम में परिवर्तन होता है, जिससे अपवर्तन की घटना घटित होती है और ये अभिलंब की ओर झुक जाती है। अब इसका मूल पथ ये है, लेकिन यहाँ पर भी ये कांच से वायु में प्रवेश कर रही है, यानी कि इसके माध्यम में पुनः परिवर्तन हो रहा है, जिससे यहाँ पे पुनः अपवर्तन की घटना घटित होती है, जिसकी वजह से ये अभिलंब से दूर हट जाती है और इस दिशा में गमन करती है। यानी कि इस आरेख चित्र में इस प्रकाश की किरण का दो बार अपवर्तन हो रहा है। ये जो प्रकाश की किरण है ये आपतित किरण है, ये जो किरण है इसे अपवर्तित किरण कहते हैं और ये जो किरण है इसे निर्गत किरण कहते हैं। कोण आई आपतन कोण है, कोण आर जो है वो अपवर्तन कोण है। जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अभिलंब की ओर झुक जाती है, क्योंकि प्रकाश के वेग में कमी होती है। जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है, क्योंकि इसके वेग में वृद्धि होती है। अपवर्तन के नियम। आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल में एक ही आपतन बिंदु पर मिलते हैं। दूसरा नियम है किन्हीं दो माध्यमों के लिए आपतन कोण की ज्या साइन आई तथा अपवर्तन कोण की ज्या साइन are का अनुपात जो होता है वो नियत रहता है, यानी कि साइन आई बटा साइन are का जो अनुपात होता है वो नियत रहता है। एन बराबर साइन आई बटा sine R is equal to नियत। इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं। यहाँ पर एन माध्यमों का आपेक्षिक अपवर्तनांक है, आई आपतन कोण है और आर जो है वो अपवर्तन कोण है।
ये हमारे सम्मुख प्रकाश के अपवर्तन की कुछ घटनाएं हैं। सूर्योदय से दो मिनट पूर्व एवं सूर्यास्त के दो मिनट पश्चात भी हमें सूर्य दिखाई देता है, ऐसा प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है। पानी में रखी हुई पेंसिल हमें मुड़ी हुई दिखाई देती है, ये भी प्रकाश के अपवर्तन की वजह से ही होता है। तारों का टिमटिमाते हुए दिखाई देना भी प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही घटित होता है। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।